हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्यारे चैनल pwt में। गाइस, आज हम लोग बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। आपको पता होगा जो सेल होता है उसको एनर्जी की नीड होती है, यानी अगर जो सेल है उसमें एवर चेंजिंग एनवायरनमेंट है, यानी हमारा जो वातावरण है वो हमेशा चेंज होता रहता है। तो एवर चेंजिंग एनवायरनमेंट में जो सेल होता है या फिर जो ऑर्गेनिज्म होता है उसको एनर्जी की जरूरत पड़ती है। तो एनर्जी ऐसे ही नहीं मिल जाता, उसके लिए कुछ प्रोसेस होते हैं। जैसे हम कोई फूड अगर लेते हैं तो उसमें कैटाबॉलिक एनाबॉलिक प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है। जैसे आपने कार्बोहाइड्रेट लिया तो उससे हमें पता है कि ग्लूकोज मिलता है, लेकिन उस ग्लूकोज से डायरेक्टली हमें एनर्जी नहीं मिलता है, उसमें प्रोसेस होता है। ऑक्सीजन के प्रेजेंस में वहां पे कंबशन होता है ग्लूकोज का, तब जाकर के एनर्जी फॉर्म होता है। तो वही जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस है वो दो प्रकार का होता है, यानी कि एक जो कंबशन होता है ग्लूकोज का वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है और उसे हम लोग कहते हैं Aerobic respiration. और दूसरा जो रेस्पिरेशन टाइप होता है वो Anaerobic respiration होता है, जो कि ऑक्सीजन के अभाव में यानी एब्सेंस में होता है। तो गाइज इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, आपको जो बेसिक और मेन मेन पॉइंट है Aerobic Anaerobic respiration के बारे में पूरी डिटेल हम आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है Aerobic and Anaerobic respiration, यानी कि वायवीय और अवायवीय श्वसन। श्वसन आप सभी को पता है क्या, रेस्पिरेशन। तो रेस्पिरेशन हमारे बॉडी के लिए या फिर और भी जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट या फिर हम कह सकते हैं वाइटल एक्टिविटी है। अगर रेस्पिरेशन ना हो, हमारी बॉडी, हमारे सेल्स अगर रेस्पायर ना करें तो हमें एनर्जी नहीं मिलेगा, और एनर्जी नहीं मिलेगा तो हम मर जाएंगे। तो सोचिए कि जीवन को जीने के लिए ये प्रोसेस कितना इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और समझिएगा। और हाँ, पेन और कॉपी लेके बैठिए और नोट करते रहिएगा, ठीक है। देखिए, पहला है Aerobic respiration, दूसरा है Anaerobic respiration. तो इनके बारे में जो मेन मेन पॉइंट है और एक तरीके से डिफरेंसेस जो है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, जो Aerobic respiration होता है takes place in the presence of oxygen, यानी कि जो Aerobic respiration होता है वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है, और जो Anaerobic respiration होता है वो विदाउट ऑक्सीजन यानी O2 molecules इसमें नहीं इन्वॉल्व होता है, यानी कि ऑक्सीजन के अभाव में होता है, और ये ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है। तो ये पहला अंतर है। आगे गाइस देखिए, वो है ऑक्सीजन इज रिक्वायर्ड, यानी ऑक्सीजन इसके लिए क्या है, एसेंशियल पार्ट है। तो इस प्रोसेस को कराने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। और दूसरा क्या है, ऑक्सीजन की जरूरत इसमें नहीं पड़ती, किसमें, Anaerobic respiration में, ठीक है, अवायवीय श्वसन में, ठीक है, अवायवीय श्वसन में ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट है दोस्तों, अब ये कहाँ होता है, यानी सेल में कौन से साइट पे होता है, ठीक है, जगह कहाँ है। तो देखिए जो Aerobic respiration होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया उसका मेन पार्ट है, लेकिन साइटोप्लाज्म में भी होता है। तो mitochondria and cytoplasm, but in case of anaerobic respiration only at cytoplasm, ठीक है, यानी यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं, केवल और केवल साइटोप्लाज्म में होता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, जो एनर्जी, यानी कि हमने शुरू में ही आपको बताया कि ये जो प्रोसेस होता है वो एनर्जी की ही बात हो रही है, एनर्जी यानी कि एटीपी। तो दोस्तों किसमें ज्यादा एटीपी होगा, यानी किसमें हाई एनर्जी मिलेगा हमें, तो देखते हैं किस प्रोसेस में हाई एनर्जी की यील्ड होगी। तो देखिए दोस्तों जो Aerobic respiration है उसमें जो एनर्जी की यील्ड है, यानी जो हमें मिलेगा वो हाई होगा, वो क्या होगा, हाई होगा। और दूसरा जो केस है Anaerobic respiration में जो एनर्जी की यील्ड यानी एनर्जी जो हमें मिलेगा ऑब्टेन होगा वो लो होगा, यानी lower energy in case of anaerobic respiration and in case of aerobic respiration it will be higher energy. Okay, next क्या है, एटीपी के सिंथेसिस, यानी कि Aerobic respiration के थ्रू, यानी इस प्रोसेस में कितना एटीपी फॉर्म होगा। तो देखिए जो Aerobic respiration है उसमें 36 टू 38, लेकिन नेट गेन क्या है 36 एटीपी की। In case of anaerobic respiration इसमें जो एटीपी का है वो है 4, बट जो नेट गेन है वो है 2। तो इसको आप बहुत ध्यान से याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक का ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कितना एटीपी सिंथेसाइज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों एंड प्रोडक्ट, यानी कि एंड प्रोडक्ट का मतलब है रिएक्शन है, रिएक्शन में जो रिएक्शन हो रहा है उसमें क्या प्रोडक्ट मिल रहा है, ठीक है। एंड प्रोडक्ट यानी जो कंप्लीट हो रहा है रिएक्शन तो उसमें क्या मिल रहा है। तो देखिए दोस्तों एनर्जी तो मिलता है, लेकिन लास्ट में हमें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर भी मिलता है, किसमें, Aerobic respiration में। And in case of anaerobic respiration end product vary, vary का मतलब होता है चेंज होता रहता है, यानी कि अल्कोहल भी मिलता है और लैक्टिक एसिड भी मिलता है। दोस्तों लैक्टिक एसिड जो है आपने कई बार फील किया होगा कि जब आप जो कभी कभार दौड़ लेते हैं तो आपके जो मसल्स हैं वो पेन करने लगते हैं, उसमें जो दोस्तों होता है उसमें लैक्टिक एसिड का डिपोजिशन हो जाता है। फिर से सुनिएगा, जब हम इरेगुलर रनिंग करते हैं, जैसे आज खूब दौड़ लिए और कल दौड़े ही नहीं, फिर क्या किए हम परसों दौड़े ही नहीं, फिर कभी कभार 10 दिन बाद फिर दौड़ लिए, तो उसमें आपको पता चलता है आपके थाई में थोड़ा सा मीठा मीठा दर्द होता है। तो वो जो दर्द हो रहा है जो डिफरेंट टाइप का दर्द है वो लैक्टिक एसिड के डिपोजिशन के कारण होता है। तो दोस्तों वहां पे होता क्या है कि ऑक्सीजन सही से पहुंच नहीं पाता है, तो इसीलिए हमारे जो सेल में है उसमें Anaerobic Respiration होने के कारण लैक्टिक एसिड का डिपोजिशन हो जाता है। उसके बारे में हम पूरी मैकेनिज्म के बारे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ के लिए आपको ये दिमाग में रखना जरूरी है कि हमें कब लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हमारे बॉडी में होता है, तो मसल्स के केस में। नेक्स्ट है दोस्तों।